हेलो स्टूडेंट्स, मैं Aziz Bohra आप सभी का Apna Wala यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। आज ट्वेल्थ क्लास Physics का चैप्टर नंबर सेकंड का जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं वो है effects of dielectric on capacitance. कि अगर हमारे पास एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है तो उस पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के बीच में अगर हम कोई डाइइलेक्ट्रिक रख देंगे तो उस पर उस, पर, उस डाइइलेक्ट्रिक की वजह से उसके Capacitance पर क्या इफेक्ट पड़ेगा वो आज हम पढ़ेंगे। तो ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा, और अगर पसंद आए तो डिसलाइक कर दीजिएगा। और अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई डाउट हो तो डाउट कमेंट में आप हमसे पूछ सकते हैं। तो क्या है आज का हमारा topic, effect of dielectric on capacitance. कि अगर हमारे पास क्या है, एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, ठीक है, हमने क्या बनाया, एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर बना दिया। ये एक प्लेट है, ये दूसरी प्लेट है, इन दोनों प्लेट्स का एरिया हम कितना लेते हैं, ए। दोनों प्लेट्स का एरिया कितना है, ए। प्लेट ए पर पॉजिटिव चार्ज क्यू है और प्लेट बी पर नेगेटिव चार्ज माइनस क्यू है। इन दोनों प्लेट्स के बीच की डिस्टेंस कितनी है, डी। हम क्या लेते हैं, दोनों प्लेट्स का एरिया इक्वल रहेगा और जो चार्ज है दोनों पर इक्वल एंड अपोजिट रहेगा। दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है, डी। अब जब यहाँ पर क्या हो, वैक्यूम, इन दोनों प्लेट्स के बीच में क्या हो, वैक्यूम, तो इसके किसी पॉइंट पर यहाँ पर कितना पॉजिटिव चार्ज है इस प्लेट पर और इस प्लेट पर कौन सा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है। तो जब यहाँ पर क्या हो, वैक्यूम हो इन दोनों प्लेट्स के बीच में, तो हमें पता था कि इसके बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगी, हमने सपोज कर लिया उसको किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ए नॉट से। इलेक्ट्रिक फील्ड को इससे रिप्रेजेंट करेंगे ए नॉट से। तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगी वो किसके इक्वल रहेगी, sigma upon two epsilon naught plus sigma upon two epsilon naught. Sigma क्या है, सरफेस चार्ज डेंसिटी। सिग्मा क्या है, सरफेस चार्ज डेंसिटी। सिग्मा कहाँ से आया कि हमने सपोज किया कि जो प्लेट का एरिया है, एरिया कितना है ए, तो ए एरिया पर अगर कितना चार्ज है क्यू, ए एरिया पर कितना चार्ज है अगर क्यू, तो इस ए की मल्टीप्लाई में कुछ नहीं है, मतलब कितना है वन। इस पूरी प्लेट का एरिया कितना है ए, तो ए एरिया मतलब पूरे एरिया, पूरी प्लेट पर चार्ज कितना है क्यू, तो इस ए की मल्टीप्लाई में कुछ नहीं है मतलब ए वन है। ये ए इधर मल्टीप्लाई में उधर जाकर क्या हो जाएगा, डिवाइड में, या जिसको थोड़ा सा उसमें कंफ्यूजन होता है, जिसका मैथ्स, मैथ्स थोड़ा सा वीक रहता है, तो ए यहाँ ऊपर लिखा है, उधर जाकर इक्वल टू के उधर जाकर नीचे हो जाएगा। तो वन एरिया, वन एरिया पे चार्ज कितना आ जाएगा, Q upon A. One area मतलब यूनिट एरिया, यूनिट एरिया पे चार्ज कितना आया, क्यू अपॉन ए। और यूनिट एरिया पे जितना चार्ज होता है, यूनिट एरिया पे जितना चार्ज होता है उसे को हम क्या बोलते हैं, surface charge density. Surface charge density मतलब चार्ज पर यूनिट एरिया। तो यूनिट एरिया पे चार्ज उसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, सिग्मा से। तो सिग्मा इज इक्वल टू कितना होता है, Q upon A. Surface sigma क्या है, सरफेस चार्ज डेंसिटी, मतलब यूनिट एरिया पे कितना चार्ज है, चार्ज पर यूनिट एरिया। तो क्यू इज इक्वल टू कितना होता है, सिग्मा इज इक्वल टू कितना होता है, क्यू अपॉन ए। तो हमने सपोज कर लिया कि इस प्लेट का surface charge density plus Q sigma है और इसका माइनस सिग्मा है। तो फर्स्ट प्लेट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी रहेगी इस पॉइंट पर, sigma upon two epsilon naught. और इसी प्लेट पर, दोनों प्लेट पर देखो पॉजिटिव की वजह से भी इलेक्ट्रिक फील्ड इधर रहेगी और नेगेटिव की वजह से भी इधर रहेगी। तो पॉजिटिव प्लेट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी हो जाएगी, sigma upon two epsilon naught. Negative field की वजह से इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी हो जाएगी, sigma upon two epsilon naught. इन दोनों को ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, sigma upon epsilon naught. One और वन कितना हो जाएगा, टू, टू, तो ये two upon two sigma epsilon naught हो जाएगा, टू से टू कैंसिल, ये पूरा वन, ये पूरा वन, तो one plus one two sigma upon two epsilon naught, two से टू कैंसिल। ये सब हम पिछली वीडियो में देख सक चुके हैं। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो आप यूट्यूब पर सर्च कीजिए द पैरेलल प्लेट कैपेसिटर Apna Wala Aziz Bohra, तो वो वीडियो आ जाएगी। तो वो वीडियो आप पहले देख लीजिए तो ये और आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी आ गई, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। ये इलेक्ट्रिक फील्ड आया, अब हमें पता है जो पोटेंशियल डिफरेंस है इन दोनों प्लेट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस है वो V naught, V naught is equal to कितना होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटू डिस्टेंस। जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसका फॉर्मूला क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर हम दोनों प्लेट्स के बीच के डिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर दे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा हमारे पास, हमारे पास आ जाएगी पोटेंशियल डिफरेंस। ए की वैल्यू है हमारे पास कितनी है, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, और इसके मल्टीप्लाई में क्या है, डी। तो ये हमारे पास क्या आ गई, पोटेंशियल डिफरेंस। लेकिन हमें पता है सिग्मा किसके इक्वल होता है, सिग्मा की वैल्यू हमें पता है, पता है सिग्मा इज इक्वल टू कितना होता है, क्यू अपॉन ए। तो इस सिग्मा की जगह हम क्या लिख देंगे, क्यू अपॉन ए। तो हमारे पास वी नॉट, वी नॉट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, क्या लिखेंगे, Q D upon A epsilon naught, ये आ जाएगा। क्लियर दिख रहा है ना, नीचे का दिख रहा है ना, हम्म, ठीक है दिख रहा है। तो ये हमारे पास क्या आया, पोटेंशियल डिफरेंस। लेकिन हमें तो क्या निकालना है, Capacitance. तो capacitance C naught is equal to कितना हो जाएगा, क्यू अपॉन वी नॉट। देखो यहाँ पर सब हम नॉट नॉट से क्यों रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि ये अभी सब कहाँ की बात चल रही है, जब इसके बीच में क्या हो, वैक्यूम। तो वैक्यूम के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड को ई नॉट से रिप्रेजेंट कर दिया, पोटेंशियल डिफरेंस को वी नॉट से रिप्रेजेंट कर दिया, तो Capacitance को किससे रिप्रेजेंट किया हमने, सी नॉट से। तो वी नॉट की जगह उसकी वैल्यू पुट कर देंगे Q D upon A epsilon naught, तो C naught is equal to कितना आ जाएगा हमारे पास, क्यू, वी नॉट की स्पेस पे उसकी वैल्यू पुट कर देंगे तो Q D upon epsilon naught A. इस क्यू से ये क्यू क्या हो जाएगा, कैंसिल। ये जो ए एप्सिलॉन नॉट ए है जो नीचे है वो कहाँ चले जाएगा, ऊपर। एप्सिलॉन नॉट ए जो नीचे था वो कहाँ चले जाएगा, ऊपर। तो हमारे पास सी नॉट की वैल्यू कितनी आई, epsilon naught A upon D. तो ये तो Capacitance कब आया हमारा, ये Capacitance कब आया, ये Capacitance जब उन दोनों के बीच में क्या था, वैक्यूम। लेकिन अब अगर हम क्या कर दें, यहाँ पर एक डाई इलेक्ट्रिक मीडियम पुट कर दें, हम क्या करें यहाँ पर एक डाई इलेक्ट्रिक इन दोनों के बीच में पूरे, पूरे स्पेस में क्या कर दें, एक डाई इलेक्ट्रिक मीडियम पुट करें। तो जब डाई इलेक्ट्रिक मीडियम पुट करेंगे तो उसका क्या हो जाएगा, पोलराइजेशन। हमने डाइलेक्ट्रिक्स एंड पोलराइजेशन का टॉपिक पढ़ा है, अगर वो वीडियो भी आपने नहीं देखा है तो यूट्यूब पर सर्च कीजिए डाइलेक्ट्रिक्स एंड पोलराइजेशन, Apna Wala Aziz Bohra, तो वो वीडियो देखिए और उसके बाद यहाँ पर आइएगा। तो यहाँ पर अगर हम क्या कर दें, एक डाइलेक्ट्रिक मीडियम रख दे तो क्या होगा, उसका पोलराइजेशन होगा, उसके इस वाले सरफेस पे क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, और इस जो डाइलेक्ट्रिक है उसके इस वाले सरफेस पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो क्या होगा, अब यहाँ पर ये जो प्लेट था इस पर कौन सा चार्ज था, पॉजिटिव, और डाइलेक्ट्रिक मीडियम पे यहाँ पे क्या आ गया, नेगेटिव चार्ज। इसी टाइप से ये जो हमारी प्लेट थी इस प्लेट पे कौन सा चार्ज था, नेगेटिव, और जो डाइलेक्ट्रिक है उसकी वजह से यहाँ पर कौन सा चार्ज आ गया, पॉजिटिव। तो ये जो जगह है इस जगह का जो क्या था हमारा surface charge density sigma, sigma की वैल्यू क्या हो जाएगी, डिक्रीज। सिग्मा पहले पॉजिटिव की वजह से था, यहाँ पर नेगेटिव की वजह से सिग्मा आ गया। नेगेटिव की वजह से सिग्मा हमने कितना सपोज कर लिया कि माइनस सिग्मा पी आया और यहाँ पर कितना आ गया, प्लस सिग्मा पी। तो पहले सरफेस चार्ज डेंसिटी कितनी थी, सिग्मा, फिर उसमें से सरफेस चार्ज डेंसिटी कितनी कम हो जाएगी, सिग्मा पी कम हो जाएगी। पहले यहाँ की सरफेस चार्ज डेंसिटी कितनी थी, पॉजिटिव, लेकिन यहाँ पर कितना आ गया, नेगेटिव, तो उतना कम हो जाएगा। इसी टाइप से यहाँ की जो सरफेस चार्ज डेंसिटी थी, इस प्लेट की सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या थी, नेगेटिव, और यहाँ पर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, तो उस पॉजिटिव चार्ज की वजह से, पॉजिटिव नेगेटिव की वजह से वहाँ पे फिर से सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या हो जाएगी, कम। तो अब हमारे इन दोनों प्लेट्स की सरफेस चार्ज डेंसिटी पहले सिग्मा थी और उसमें से सिग्मा पे क्या हो गई, कम हो गई। तो अब सरफेस चार्ज डेंसिटी कितनी हो गई, सिग्मा माइनस सिग्मा पी। तो अब इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी हो जाएगी, E is equal to, electric field क्या होता है, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो सिग्मा की स्पेस पे अब हमें क्या लिखना पड़ेगा, sigma minus sigma P upon epsilon naught. ये अब इलेक्ट्रिक फील्ड कब आ गई, जब हमने उसके बीच में क्या रख दिया, एक डाई इलेक्ट्रिक मीडियम। अब ये इलेक्ट्रिक फील्ड आ गई तो अब पोटेंशियल कितना हो जाएगा, वी इज इक्वल टू फिर से ई डी, ए की वैल्यू पुट कर देता हूँ, तो sigma minus sigma P upon epsilon naught into D. अब देखो जो हमारा सिग्मा पी है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। इलेक्ट्रिक फील्ड जितनी ज़्यादा रहेगी पोलराइजेशन उतना ज़्यादा रहेगा। लीनियर डाइलेक्ट्रिक्स के लिए हमें पता ले पड़ा है कि जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड होती है जो पोलराइजेशन है उतना ज़्यादा रहेगा। पोलराइजेशन जितना ज़्यादा होगा यहाँ पर उतना ज़्यादा नेगेटिव चार्ज नया आएगा और यहाँ पर उतना ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज आएगा। मतलब सिग्मा पी जो किसकी वजह से आया, सिग्मा पी क्या है, सिग्मा पी क्या है, चार्ज पर यूनिट एरिया या charge density, surface charge density because of polarisation. तो जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड होगी पोलराइजेशन उतना ज़्यादा रहेगा और पोलराइजेशन की वजह से सरफेस चार्ज डेंसिटी उतनी ज़्यादा रहेगी। तो जो सिग्मा पी है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा। और इलेक्ट्रिक फील्ड किसकी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, सिग्मा के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि इस प्लेट पर जितना ज़्यादा पहले पॉजिटिव चार्ज था, इस प्लेट पर पहले जितना नेगेटिव चार्ज था, उन दोनों चार्ज पहले, पहले जितना ज़्यादा चार्ज था उन दोनों चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड उतनी ज़्यादा रहेगी। तो जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है जो पहले थी, कब, डाइइलेक्ट्रिक मीडियम लगाने से पहले, वो किस, उस पर कौन डिपेंड करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड। और इलेक्ट्रिक फील्ड पर क्या डिपेंड करेगी, surface charge density because of polarisation. तो सिग्मा पी ई नॉट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और ई नॉट जो है सिग्मा पी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो यहाँ से क्या आएगा कि ये जो हमारा है सिग्मा माइनस सिग्मा पी, ये भी, ये भी किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये सिग्मा के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, क्योंकि इसकी वजह से ये है और इसकी वजह से ये। तो ये जो है डायरेक्ट लास्ट में हम किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, वो सिग्मा पर डिपेंड कर रहा है। तो हम कह सकते हैं कि जो सिग्मा है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, इस वैल्यू के, सिग्मा माइनस सिग्मा पी के। अब हमें पता है जब भी प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाकर इक्वल टू का साइन आता है तो एक कांस्टेंट आता है, तो यहाँ हमने लगा दिया है कांस्टेंट के, के यहाँ पर डिवाइड में था, इधर आकर मल्टीप्लाई में हो जाएगा। तो हमारे पास sigma upon K is equal to कितना आ गया, सिग्मा माइनस सिग्मा पी। तो इस सिग्मा माइनस सिग्मा पी के स्पेस पे हम क्या लिख सकते हैं, सिग्मा अपॉन के। तो यहाँ पर हम लिख देंगे, क्या लिख देंगे, V is equal to sigma upon K, और डी पहले से है, एप्सिलॉन नॉट पहले से, हमें पता है सिग्मा की वैल्यू कितनी होती है, क्यू अपॉन ए। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, Q D A K epsilon naught. ठीक है, अब यहाँ से हमें पता है कि जो सी है, सी इज इक्वल टू क्या होता है, क्यू अपॉन वी। तो वी की वैल्यू कितनी है, वी की वैल्यू पुट कर देते हैं, Q as it is, V की वैल्यू पुट करी, Q D A K epsilon naught, इस क्यू से ए क्यू कैंसिल, ये कहाँ चले जाएगा ऊपर। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, सी इज इक्वल टू, इस के को मैं पहले लिख लेता हूँ के A epsilon naught upon D, लेकिन हमें पता है कि ये जो ए के एप्सिलॉन नॉट है, ए एप्सिलॉन नॉट के, ये तो इसकी वैल्यू है, सी नॉट की वैल्यू है। तो इसकी स्पेस में मैं क्या लिख सक-, सकता हूँ, सी नॉट। तो सी इज इक्वल टू कितना आ गया हमारे पास, सी इज इक्वल टू आ गया के सी नॉट। मतलब जो हमारा Capacitance है वो जो वैक्यूम में Capacitance था, सी नॉट जो था वो किसके लिए Capacitance था, इन वैक्यूम। और ये जो सी है वो कब Capacitance है, मीडियम में। तो जो मीडियम का Capacitance है वो वैक्यूम के Capacitance के कितने टाइम्स है, के टाइम्स है। जो मीडियम का Capacitance है वो वैक्यूम के Capacitance के कितने टाइम्स है, के टाइम्स है। मतलब Capacitance के टाइम्स इंक्रीज हो जाएगा। Capacitance जो है वो के टाइम्स क्या हो जाएगा, इंक्रीज। यहाँ से एक बात और दिख रही है हमें क्लियर क्या दिख रहा है कि ये जो के है, ठीक है, एक कहाँ के एप्सिलॉन not, के एप्सिलॉन not क्या होता है, के एप्सिलॉन not वो क्या है, permittivity of the medium. के एप्सिलॉन not क्या है, परमिटिविटी ऑफ द मीडियम। तो उसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एप्सिलॉन से। तो के epsilon naught is equal to मैंने क्या लिख दिया, एप्सिलॉन। ये एप्सिलॉन इधर, एप्सिलॉन नॉट उधर जाके क्या हो जाएगा, एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारे पास, यहाँ पर आ जाएगा के is equal to epsilon upon epsilon naught. अब हमें पता है कि जो एप्सिलॉन है, एप्सिलॉन क्या है, परमिटिविटी ऑफ द मीडियम, और एप्सिलॉन नॉट क्या है, permittivity of the free space और वैक्यूम। तो वैक्यूम की जो परमिटिविटी है वह हमेशा सबसे कम है, वैक्यूम की परमिटिविटी सबसे कम रहती है, और मीडियम की जो परमिटिविटी है वह हमेशा वैक्यूम से ज़्यादा रहेगी। मीडियम की परमिटिविटी हमेशा क्या रहेगी, वैक्यूम से ज़्यादा रहेगी। तो यहाँ से हमने क्या, क्या कहा, यहाँ से मैंने कहा कि जो के है वो हमेशा ग्रेटर देन रहेगा किसके, वन से ज़्यादा रहेगा, क्योंकि सिग्मा एप्सिलॉन की वैल्यू हमेशा एप्सिलॉन नॉट से ज़्यादा होती है। एप्सिलॉन की वैल्यू सपोज करो कितनी है, टू है, और एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू सपोज करो वन है, तो टू अपॉन वन कितना आ जाएगा, टू। तो हमेशा के की वैल्यू कितनी रहेगी, एक से ज़्यादा रहेगी। क्यों, क्योंकि जो मीडियम की परमिटिविटी है वो वैक्यूम की परमिटिविटी से हमेशा ज़्यादा रहती है। तो जब भी अगर ऊपर वाली चीज़, अगर यहाँ पर टू अपॉन थ्री लिखा है या यूँ सपोज करो सिक्स अपॉन थ्री लिखा है, तो अगर न्यूमरेटर की चीज़ अगर बड़ी रहेगी तो इसकी, इस पूरे की वैल्यू हमेशा, इसकी कितनी आ गई दो, तो इसकी वैल्यू हमेशा एक से बड़ी आएगी। तो क्या करना था हमें, हमें पढ़ना था effects of dielectric on capacitance, कि Capacitance पर डाइइलेक्ट्रिक का इफेक्ट क्या पड़ता है। तो हमने तो पहले क्या किया कि पहले हमने रखा है वैक्यूम में रखा है, दो चार्ज, दो प्लेट्स है, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर लिया, दोनों का एरिया कितना है ए, दोनों पर चार्ज कितना है क्यू माइनस क्यू, और उनकी सरफेस चार्ज डेंसिटी कितनी है सिग्मा, और उनके बीच की डिस्टेंस कितनी है डी। तब मीडियम, तब इलेक्ट्रिक फील्ड, वैक्यूम में इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी आ जाएगी सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। अब वहाँ से हमने क्या निकाला, पोटेंशियल डिफरेंस। पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, ई नॉट इंटू डी। तो डी की ई नॉट की वैल्यू, ई नॉट की वैल्यू पुट कर दी। अब सिग्मा क्या होता है, क्यू अपॉन ए, तो सिग्मा की जगह क्यू अपॉन ए लिख दिया। फिर ये तो क्या है हमारे पास पोटेंशियल डिफरेंस, लेकिन हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है Capacitance. तो capacitance C naught is equal to क्या होता है, Q upon V naught. V naught की वैल्यू पुट कर दी, क्यू से Q cancel, epsilon naught A इधर डिवाइड में ऊपर जाकर मल्टीप्लाई में हो गया, तो हमारे पास सी नॉट की वैल्यू कितनी आ गई, epsilon naught A upon D. अब हमने क्या कहा कि जब हम यहाँ पर अगर क्या रख दें मीडियम, तो मीडियम रखेंगे तो इस प्लेट का जो सरफेस चार्ज डेंसिटी वो कम हो जाएगा। क्यों कम हो जाएगा? क्योंकि मीडियम की वजह से यहाँ पर मीडियम के इस साइड क्या हो जाएगा, मीडियम का पोलराइजेशन होगा इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से, तो इस साइड नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, इस साइड पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो पहले इस प्लेट पर पॉजिटिव चार्ज था और अब इसके पास में नेगेटिव चार्ज आ गया, तो वो पॉजिटिव चार्ज को कम करेगा। पॉजिटिव चार्ज को कम करेगा मतलब वहाँ की सरफेस चार्ज डेंसिटी, मतलब उसकी सिग्मा की वैल्यू कम हो जाएगी। सिग्मा की वैल्यू कितनी कम हो जाएगी? सिग्मा माइनस सिग्मा पी, जहाँ पर सिग्मा पी क्या है? Surface charge density of polarisation की पोलराइजेशन की वजह से कितनी सरफेस चार्ज डेंसिटी है। तो इसलिए अब जो नई इलेक्ट्रिक फील्ड है वो किस, किसके इक्वल रहेगी? सिग्मा माइनस सिग्मा पी, कि जो सिग्मा था वो कितना कम हो गया, सिग्मा पी कम हो गया। तो V is equal to Y कितना होगा, E minus D, E into D, E की वैल्यू यहाँ से हमने यहाँ पुट कर दी। फिर उसके बाद हमने क्या किया, हमें पता है कि जो पोलराइजेशन है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा। जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड पोलराइजेशन उतना ज़्यादा, और इलेक्ट्रिक फील्ड किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, सरफेस चार्ज डेंसिटी की, कि इन दोनों प्लेट्स पर पहले जितना ज़्यादा चार्ज रहेगा उसकी वजह से उतनी ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी। तो उससे हमने क्या कहा कि जो सिग्मा है वो सिग्मा माइनस पी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा, कि ये इसके प्रोपोर्शनल और ये इसके प्रोपोर्शनल, तो ये दोनों भी प्रोपोर्शनल हो जाएंगे। ये दोनों से कहाँ क्या है हमारे पास कि सिग्मा जो है सिग्मा माइनस पी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा। प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाते हैं, कांस्टेंट आया के, ठीक है। अब हमने क्या कहा कि ये के इधर मल्टीप्लाई में, इधर आकर डिवाइड में, तो सिग्मा माइनस सिग्मा पी की जगह हम क्या लिख सकते हैं, सिग्मा अपॉन के। तो यहाँ पर हमने सिग्मा माइनस सिग्मा पी की जगह क्या लिख दिया, सिग्मा अपॉन के। फिर हमने क्या किया कि सिग्मा की वैल्यू पुट कर दी क्यू अपॉन ए। अब इस वी की वैल्यू हमने फॉर्मूले में रखी कि हमें पता है सी इज इक्वल टू क्या होता है, क्यू अपॉन वी. वी की स्पेस पे ये वाली वैल्यू पुट कर दी, तो ये आया क्यू से क्यू कैंसिल हुआ, ये ऊपर चले गया, तो सी की वैल्यू कितनी आ गई, K into A epsilon naught upon D. अब A epsilon naught upon D जो है वो किसके इक्वल है, सी नॉट. सी नॉट मतलब कि वैक्यूम में इलेक्ट्रिक फील्ड, वैक्यूम में Capacitance जो जितना था उसके इक्वल है, तो इसलिए हमने इसकी जगह पे क्या लिख दिया, सी नॉट. तो हमने क्या कहा कि जो मीडियम में जो Capacitance है वो वैक्यूम में जो Capacitance था उसके कितने टाइम्स रहेगा, के टाइम्स रहेगा, मतलब के गुना ज़्यादा रहेगा। कि अगर जो मीडियम वैक्यूम वैक्यूम में अगर Capacitance दो है तो मीडियम में Capacitance कितना हो जाएगा, टू के हो जाएगा, मतलब के टाइम्स ज़्यादा हो जाएगा। अब हमने क्या कहा कि जो ये के एप्सिलॉन नॉट है, जो के एप्सिलॉन नॉट है, ये के एप्सिलॉन नॉट ये क्या है, परमिटिविटी ऑफ द मीडियम, और उसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एप्सिलॉन से। अभी एप्सिलॉन नॉट यहाँ मल्टीप्लाई में उधर जाकर डिवाइड में हो जाएगा, तो के इज इक्वल टू कितना है, sigma upon epsilon upon epsilon naught. अब हमें पता है मीडियम का जो परमिटिविटी है वो हमेशा वैक्यूम की परमिटिविटी से ज़्यादा रहेगा, तो जब भी ऊपर वाली चीज़ नीचे वाली चीज़ से अगर ज़्यादा रहेगी तो इसका जो रेशो है वो हमेशा एक से ज़्यादा रहेगा। इसलिए हमने क्या कहा, जो के है वो always greater than will one, K will always greater than one, तो जो के है उसकी वैल्यू हमेशा एक से ज़्यादा रहेगी। तो आज के वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। बाय।